नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar daroga का GYAN bindu सर का सेट निकाला गया है, जो कि आप सभी को पता है, सीरीज आपका ये टू है दोस्तों। आज जो हमारा सेट होने वाला है ये आपका सेट नंबर आप सभी को पता है। इसके पहले का हमने बहुत सारा सेट जो है अपलोड कर दिया है और आज का हमारा वीडियो है सेट नंबर सिक्स होने वाला है। एक एक क्वेश्चन देखिएगा, सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और ये किताब जो है मार्केट में अवेलेबल है, आप वहाँ से जा करके खरीद सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा सेट नंबर सिक्स। दोस्तों उससे पहले आप सभी को बता दें, देखिए इस पीडी का मैंने जो है दिसंबर एडिशन का मास्टर वीडियो अपलोड कर दिया है, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। जब वीडियो खत्म होगा तो लास्ट में स्क्रीन पे हम लगा देंगे, वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्ट वीडियो को देख सकते हैं। सभी क्वेश्चन को देखिएगा करंट अफेयर वाला, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए पहला हमारा प्रश्न क्या है दोस्तों, बोला कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। इसमें आपका सही युग्म कौन सा है। आराम से वीडियो को देखिए और सही आंसर कीजिए। देखिए भारतीय परिषद अधिनियम जो है अठारह सौ बानवे, निर्वाचन का सिद्धांत, यही दोस्तों हमारा जो है सही आंसर हो जाएगा। तो पहले का उत्तर हमारा क्या होगा, बी सही उत्तर हो जाएगा, नोट कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निर्देशन नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। भीरू भीरू डरपोक, गधा, और यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे धूर्त चालक में क्या होगा, ठीक है। तो ये आपका रीजनिंग का प्रश्न आता है, तो ये आपका लोमड़ी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्वतंत्र भारत में भाषाई आधार पर गठित राज्यों के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए, सत्य कथन कौन सा है उसी को बताना है। तो देखिए इसमें आपका केवल एक सही है, यानी उन्नीस सौ तिरपन में तेलुगु भाषी लोगों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश राज्य बनाया गया। तो ऑप्शन नंबर हमारा जो है क्वेश्चन नंबर थ्री का ए सही आंसर हो जाएगा। अगला कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना कब किया गया है। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की जो स्थापना है ये दोस्तों आपका दो हज़ार दस ईस्वी में किया गया है। ऑप्शन नंबर जो है फोर्थ का डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए आप क्या है दोस्तों कि रिवीजन पे आपको पूरा फोकस करना है, अधिक से अधिक एमसीक्यू लगाइए। जितना क्वेश्चन आप अभी लगाएंगे, जैसे आपके पास अगर समय है तो दो से तीन हज़ार डेली लगाते रहिए क्वेश्चन। इससे क्या होगा कि आप क्वेश्चन जब आपकी आंखों से गुजरेगा तो एग्जाम में आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा और आराम से आप अधिक से अधिक स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन अधिक से अधिक लगाइए। बोला कि अधिक लवण वाले विलयन में एक कोशिका को रखने पर वह सिकुड़ जाती है क्योंकि, क्योंकि तो जल जल बाह्य परासरण के कारण जो है बाहर निकलता है। ऑप्शन जो है पांचवें का बी सही आंसर हो जाएगा। मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग श्वसन क्रियाओं को नियंत्रित करता है? देखिए श्वसन क्रियाओं को दोस्तों नियंत्रित करता है, तो क्या होगा इसका सही आंसर, तो ये आपका पॉन्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है ए सही हो जाएगा। यह पस मस्तिष्क का भाग होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वर्ष तक मंगलयान टू को मंगलयान टू का लॉन्च जो है अपेक्षित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है क्वेश्चन नंबर सेवन का हो जाएगा दो हज़ार चौबीस तक। कब तक? दो हज़ार चौबीस तक, ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित में से किस देश में तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप का आयोजन किया जाएगा?
तो ये किया जाएगा दोस्तों इनमें से सभी, जिसमें से आपका अमेरिका दिया गया है, कनाडा दिया गया है और मैक्सिको भी इसमें शामिल है। अगला है कि बॉन कन्वेंशन संबंधित है किससे? बॉन कन्वेंशन दोस्तों ये आपका किससे संबंध रखता है? तो वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से आपका संबंध रखता है। ऑप्शन जब नंबर जो है हमारा नाइन का बी सही आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है, बोला है कि वैहिंद की लड़ाई निम्नलिखित में से किसके बीच हुआ था? तो ये किसके बीच हुआ था? तो देखिए महमूद गजनवी और आनंद पाल के बीच में हुआ था, जो कि ऑप्शन नंबर जो है टेन का डी सही आंसर हो जाएगा। अकबर ने इबादत खाना का निर्माण करवाया था कहाँ में? तो अगर अकबर की बात करते हैं, जो इबादत खाना है ये कहाँ पर निर्माण करवाया गया था? तो फतेहपुर सीकरी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है हमारे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ग्यारह का दोस्तों सी हो जाएगा। ठीक है, ये आपका पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में करवाया गया था। देखिए इसमें आपका इंग्लिश का भी क्वेश्चन डाला गया है, ताकि आप इंग्लिश का भी अगर क्वेश्चन एग्जाम में आए तो वहाँ से आप बना पाएँ। तो बताइए इसका सही आंसर बारह का हमारा देखिए ए हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए आपको ट्रांसलेट करके बताना है, तो तेरह का उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये देखिए रीजनिंग का है, तो आराम से आप जो है ग्रुप में ज्वाइन होकर बना सकते हैं। आते हैं सोलह नंबर पे। देखिए बोला कि हमारे सौर परिवार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन दोस्तों हमारे इसमें गलत है? देखिए मंगल जो है आपका जोवियन ग्रह है, यही हमारा दोस्तों गलत है। बाकी हमारे सौर परिवार के सभी ग्रहों में पृथ्वी जो है दोस्तों आपका सघनतम है। हमारे सौर परिवार के सभी ग्रहों में शनि का न्यूनतम घनत्व है। हमारे सौर परिवार के सभी ग्रहों में सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण बल बृहस्पति का है। तो ये सब हमारा सही है, डी गलत हो जाएगा। आगे देखेंगे, अधिक ऊंचाई वाली जगहों पर ऑक्सीजन का आंशिक दाब सतही स्थानों से कम होता है, अतः इन जगहों पर रहने वाले लोगों एवं आरोहकों की आरोहकों के रुधिर और ऊतकों के ऊतकों में ऑक्सीजन की सांद्रता निम्न हो जाती है। इसके कारण आरोहक कमज़ोर हो जाते हैं और स्पष्ट सोच नहीं पाते हैं। इन लवणों को क्या कहते हैं? इनको हम दोस्तों एनाक्सिया कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर जो है सेवनटीन का बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि फास्फोरस का अवरूप निम्न में से कौन सा है? फास्फोरस का अवरूप इनमें से कौन सा है? आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, जिसमें से देखेंगे तो श्वेत फास्फोरस हो जाएगा, आ, काला फास्फोरस हो जाएगा और लाल फास्फोरस भी इसमें आपका शामिल है। तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है? सही आरोही क्रम की बात करते हैं तो कजाकिस्तान, अर्जेंटीना, भारत और ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 19 का सी सही आंसर हो जाएगा। अंतर्राज्यीय संबंध के संदर्भ में कौन सा कथन जो है असत्य है, यानी कौन हमारा इसमें गलत है? ऑप्शन देख लीजिए ताकि आप आंसर कर पाएँ। देखिए इसमें आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है गलत हो जाएगा। ठीक है, संविधान के भाग बात कर लेते हैं तो इसमें आपका अनुच्छेद दो शामिल है, जिसमें अंतर्राज्यीय परिषद से आपका संबंधित जो भी है ये आपका गलत है। बाकी भारतीय संविधान में अंतर्राज्यीय संबंध के लिए अलग से कोई भाग तथा अध्याय नहीं है, ठीक है। अनुच्छेद दो नदी जल विवादों से संबंधित उपबंध का प्रावधान करता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस का क संबंधित है किससे, तो किससे आपका संबंध रखता है? तो देखिए ये आपका जो है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजातीय आयोग से आपका संबंध रखता है, ऑप्शन नंबर डी होगा। देखिए क्वेश्चन का लेवल तो इसमें बेहतर है ही, अगर आपका 50-60 क्वेश्चन भी सही होता है तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, आप एग्जाम में बेहतर स्कोर करेंगे, ठीक है। बस आप इस सेट को लगाते रहिए। ये आपका बोला है कि मेरे घर में, मेरे घर से राजू का घर दो किलोमीटर दूर है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो कारक के बारे में पूछ रहा है, हिंदी का क्वेश्चन है, तो ये आपको हो जाएगा अपादान कारक, ऑप्शन नंबर डी होगा। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सबसे बड़ा जो द्वीप है दोस्तों ये आपको हो जाएगा होन्सु द्वीप। क्या होगा? होन्सु द्वीप। ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नया सवेरा योजना चलाया जा रहा है? नया सवेरा योजना दोस्तों जो है चलाया जा रहा है तो अल्पसंख्यक मंत्रालय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 26 का ए सही आंसर हो जाएगा। एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व के शीर्ष 50 महानतम स्थानों में भारत के कौन से दो स्थान को शामिल किया गया है, बताइए। तो देखिए इसमें आप देखेंगे तो लद्दाख तथा मयूरभंज, जिसमें से मतलब ये जो आपका लद्दाख, मुंबई, दिल्ली, मयूरभंज है ना, तो इसमें आपका देखिए लद्दाख तथा मयूरभंज इसमें शामिल किया गया है। अगला है दोस्तों कि जटिल खाद्य पदार्थों का सरल पदार्थों में परिवर्तन होना किस प्रक्रम से संबंधित है? तो किस प्रक्रम से संबंधित रखता है? तो ये आपका हो जाएगा पाचन से। क्या होगा? पाचन से। ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। पाचन हमारा जो है दोस्तों स्टार्ट कहाँ से होता है? कोई भी खाना वगैरह तो मुख से ही स्टार्ट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रोगों से लड़ने में हमारी जो है मदद करती है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो विटामिन सी हो जाएगा। क्या होगा? Vitamin C. अब देखिए ठंडी भी आ गया है तो आंवला वगैरह जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हम लोग के लिए, ठीक है। तो अगर मिलता है तो खाया कीजिए। निम्नलिखित में से वो कौन सा ऊतक है जो मुड़ने तथा आ, मुड़ने तथा हिलने डुलने के प्रति तनन शक्ति प्रदान करता है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए आपको हो जाएगा कोलेनकाइमा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। संप्रदाय मैदान संबंधित है किससे? संप्राय मैदान जो है दोस्तों ये आपका किससे संबंध रखता है? तो ये आपका रखता है नदी से। किससे दोस्तों? नदी से। ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। यदि किसी पिंड पर लगने वाला नेट बाह्य बल शून्य है तो उसका त्वरण शून्य होता है। शून्य शून्येतर त्वरण केवल तभी हो सकता है जब पिंड पर कोई नेट बाह्य बल लगता हो। यह निम्न यह निम्न में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये जो आपका संबंध रखता है न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। घर्षण एक दूसरे के संपर्क में रखी दो वस्तुओं के पृष्ठों के बीच डैश का विरोध करता है, यानी किसका विरोध करता है? तो ये आपका गति का विरोध करता है दोस्तों, गति का। ऑप्शन नंबर हमारा बी सही होगा। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी में निम्नांकित में से कौन सा कर शामिल नहीं किया गया है? तो नहीं किया गया है दोस्तों, तो देखिए सीमा शुल्क हो जाएगा। क्या होगा? सीमा शुल्क, ऑप्शन नंबर ए। बाकी उत्पाद उत्पादन शुल्क आपका इसमें शामिल है, मूल्यवर्धित कर शामिल है और सेवा कर भी इसमें आपका शामिल है। निम्न में से कौन ध्रुवों के अतिरिक्त विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? तो सबसे बड़ा ग्लेशियर आपको हो जाएगा फेडचेंको हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत सरकार ने सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है तो दो हज़ार सैंतालीस तक, दो हज़ार सैंतालीस तक ऑप्शन नंबर सी होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में वांगला महोत्सव का आयोजन किया जाता है? देखिए वांगला महोत्सव ये आपका मेघालय हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? मेघालय जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? देखिए बाईसवें विधि आयोग आप सभी लोग अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। आंसर हमारा अड़तीस का हो जाएगा Rituraj Awasthi, Rituraj Awasthi, option number D. निम्नलिखित में से मुगल शासन व्यवस्था में कौन सा शाही दस्तावेज नहीं था? शाही दस्तावेज दोस्तों आपका इसमें नहीं था। तो देखिए खुतबा इसमें आपका नहीं था, बाकी निशान, सनद और फरमान ये सब इसमें आपका शामिल था। देख लेते हैं कि टीपू सुल्तान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सही है उसी को आपको बताना है। देखिए इसमें देखेंगे तो केवल दो और तीन सही है। एक नए कैलेंडर को लागू किया, पैदावार का एक तिहाई हिस्सा भू राजस्व के रूप में लेता था। तो आंसर हमारा यहाँ पे केवल सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस, आ, किस आंदोलन को गांधी जी ने हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर जाना जो कि आगे सौ वर्ष तक नहीं मिलेगा? तो क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा खिलाफत आंदोलन को। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे दोस्तों बी सही आंसर हो जाएगा, खिलाफत आंदोलन, है ना, वर्ष 1920। यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और उन्हें पश्चिम से पूरब की ओर क्रम से व्यवस्थित कीजिए। बताइए क्या होगा इसका उत्तर? देखिए इसका आंसर हमारा यहाँ पे दोस्तों 42 का ए हो जाएगा, चंबल होगा, फिर सिंध, फिर बेतवा, फिर केन। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। एक विद्यमान राज्य की सीमा को परिवर्तन कर एक नवीन राज्य बनाने की दृष्टि से तीन उपकरणों की आवश्यकता होती है, वे कौन-कौन से होते हैं? तो देखिए इसमें से आप देखेंगे तो राष्ट्रपति, संसद तथा संबंधित राज्य का विधानमंडल, ये तीनों लोग का यहाँ पे देखिए शामिल होना होता है। तो आंसर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अंतर्गत घोषित किया जा सकता है? तो किसके द्वारा दोस्तों? तो देखिए इसका सही आंसर जो है हमारा हो जाएगा अनुच्छेद बी और C, sorry option number D होगा बी और सी, जिसमें से आप देखेंगे तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन हो जाएगा और अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? उत्तर हो जाएगा नर्मदा और ताप्ती। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी किया जाता है? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स दोस्तों जारी होता है तो डब्ल्यू ई एफ हो जाएगा। क्या होगा? W E F, option number C. One स्थिति रिपोर्ट द्वारा इक्कीस के अनुसार किस राज्य में मैंग्रोव वन क्षेत्रों की सर्वाधिक वृद्धि दर्ज किया गया है? तो क्या होगा इसका सही उत्तर? तो देखिए ये आपका उड़ीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही होगा। हाल ही में जारी फोर्ब्स अरबपति सूची में मुकेश अंबानी को विश्व में कौन सा स्थान मिला है? देखिए विश्व में कौन सा स्थान मिला है तो ये आपका नौवां स्थान प्राप्त हुआ है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सत्य कथन कौन सा है उसी को आपको बताना है। देखिए परागकणों के पुंकेसर से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण परागण कहलाता है, सही है। पपीता और तरबूज एक लिंगी पुष्प के उदाहरण हैं, तो आंसर आप बोल सकते हैं दो और तीन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखेंगे, ब्यूबोनिक प्लेग का वाहक कीट है, क्या होगा इसका सही उत्तर? तो देखिए आपका जिनोप्सिला हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही होगा। अब यहाँ पे देखिए इक्यावन नंबर मिलान करना है, आप ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद आप इसका सही उत्तर कीजिए। देखिए बात कर लेते हैं चाय वर्षा, तो चाय वर्षा दोस्तों आपका हो जाएगा असम, नॉर्वेस्टर जो है आपका हो जाएगा उड़ीसा, चेरी ब्लासम जो है ये आपका हो जाएगा कर्नाटक और काल बैसाखी आपका पश्चिम बंगाल। तो ये किससे संबंध रखता है? तो ये सब मैंने मिला दिया है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। चलिए आगे हम देख लेते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है बावन नंबर। हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 भारतीय विजेता आर रवि कन्नन किस क्षेत्र से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके है एग्जाम के लिए। तो ये चिकित्सा से संबंध रखते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा डी सही उत्तर होगा। आगे देखेंगे, बोला है दोस्तों कि अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए तिरपन का हो जाएगा राजकुमार राव। दोस्तों राजकुमार राव इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित किस प्रकार के चावल, चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो देखिए इसका उत्तर क्या होगा? तो गैर बासमती चावल, गैर बासमती चावल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस जनगणना दशक में लिंग अनुपात में भारतवर्ष में सबसे अधिक गिरावट दर्ज किया गया है? तो सबसे अधिक दोस्तों गिरावट जो है दर्ज हुआ है उन्नीस सौ इकसठ है ना, इकसठ से इकहत्तर, ऑप्शन नंबर जो है पचपन का बी सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए छप्पन नंबर क्या है कि अंतर्राज्यीय जल विवाद और शामिल राज्यों की संख्या। तो चलिए इसको भी अच्छे से हम देख लेते हैं। बात करेंगे हम वंशधारा, तो इसका देखिए उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों चौथा हो जाएगा दो, इसमें आपका आ, बोलते हैं उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। वही बात करते हैं महादाई के बारे में, तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा तीन में हो जाएगा, जिसमें से आपका गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र हो जाएगा। गोदावरी की अगर हम बात कर लेते हैं तो पाँच हो जाएगा, जिसमें से देखिए आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उड़ीसा। और वही हम नर्मदा की बात कर लेते हैं तो आपका चौथा में हो जाएगा, इसमें से गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं। बोला कि कार्बन यौगिक से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें आपका सही कौन सा है उसी को बताना है। तो देखिए इसमें आप देखेंगे तो एक और तीन सही है, पढ़ लेते हैं। कार्बन एवं हाइड्रोजन से बनने वाला अन्य यौगिक एथेन है, जिसका सूत्र जो है सी टू एच सिक्स है। तीसरा बोला कि कार्बन की शेष संयोजकता को संतुष्ट करने के लिए हाइड्रोजन के परमाणुओं का उपयोग करते हैं। तो अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है, यानी कौन हमारा इसमें गलत है। देखिए गै लुसेक नियम, आयतन मात्रा संबंध, यही दोस्तों जो है गलत हो जाएगा। बाकी बॉयल का नियम जो है दोस्तों आपका दाब आयतन संबंध, चार्ल्स का नियम जो है ताप आयतन संबंध, ये सब हमारा जो है सही दिया गया है। आगे देख लेते हैं, बोला कि स्वनियोजित संयोजक क्या है। स्वनियोजित दोस्तों क्या है, तो ये तांबा, लोहा आदि धातुओं के साथ एक जटिल आयन का निर्माण है, है ना। ऑप्शन नंबर जो है उनसठ का बी सही उत्तर हो जाएगा। भारत में आपराधिक मामलों का सबसे बड़ा न्यायालय कौन सा है? देखिए सबसे बड़ा न्यायालय की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा उच्च न्यायालय। दोस्तों ये आपका उच्च न्यायालय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है साठ का हमारा बी होगा। महिलाओं की गरिमा प्रभावित करने वाले आचरण जैसे गालियां देना, अश्लील गाना आदि के संबंध में भारतीय दंड संहिता के किस धारा में प्रावधान है? तो ये आपको धारा दो सौ चौरानवे देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है इकसठ का सी सही हो जाएगा। ये बोला कि हैप्टिक्स एक अवाचिक संप्रेषण का रूप है जिसका उपयोग होता है। देखिए इसका उपयोग दोस्तों अगर देखा है तो संप्रेषण हेतु स्पर्श करने में होता है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषक हैजा जैसी जल जन्म बीमारियों यानी जल जन्म बीमारियों का स्रोत होता है? इसका देखिए हो जाएगा गंदा पानी, है ना। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है तिरसठ का सी सही आंसर होगा। शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाइयाँ का अनुभव करने का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी होगा, डिसलेरिया, सॉरी क्या लिखा गया है, डिसलेक्सिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ क्या है?
आंसर हो जाएगा समाज का सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन। ऑप्शन नंबर जो है पैंसठ का सी सही आंसर होगा। मनोहर शब्द में कौन सी संधि है? देखिए मनोहर शब्द में संधि के बारे में पूछ रहा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि है। क्या है? विसर्ग संधि है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही होगा। आगे प्रश्न है कि अंग्रेजों ने राजघाट की संधि किसके साथ किया था? देखिए अंग्रेजों की बात कर लेते हैं तो ये होलकर के साथ दोस्तों किया था। ऑप्शन नंबर जो है हमारा डी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पेशवा द्वारा अंग्रेजों की आ, अंग्रेजों की सहायक संधि को स्वीकारने के बाद भी होलकर अंग्रेजों से लड़ता रहा। बनारस में केंद्रीय हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? देखिए केंद्रीय हिंदू के बारे में पूछ रहा है तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा एनी बेसेंट। दोस्तों एनी बेसेंट जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? तो देखिए इसका एक और दो सही होगा, जिसमें से सदन के नेता के आग्रह पर लोक लोकसभा अध्यक्ष गुप्त बैठक बुला सकता है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो लोकसभा अध्यक्ष का यह कर्तव्य है कि गणपूर्ति यानी कोरम के अभाव में सदन को स्थगित कर दे। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी होगा। चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधित संशोधित कर सक संशोधित कर किए गए प्रावधानों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो इसमें क्या हमारा सही है उसी को बताना है। तो सेवेंटी का आप देखेंगे तो संसद को यह अधिकार है कि वह संविधान के किसी भी हिस्से का चाहे वह मूल अधिकार हो संसद कर सकती है, यानी संशोधन जो है कर सकता है। राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक संशोधन विधेयक को मंजूरी दे मंजूरी दे दोस्तों आपका दी जा जानी चाहिए या फिर जानी जरूरी होती है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो हमारा ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि तूफानी चालीसा यानी रोनी रोल रोरिंग फोर्टीज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपका है सही विचार करके बताना है। तो चलिए इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं किस तरीके से क्या दिया गया है। तो देखिए इसमें आपका एक और दो सही है। पढ़ते हैं, वे दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों में पाए जाने वाले शक्तिशाली पश्चिमी पवन है। पूरब से पश्चिम की ओर होने वाले शक्तिशाली वायु प्रवाह का कारण विषुवत वृत्त से दक्षिणी ध्रुव की ओर विस्थापित हो रही वायु और पृथ्वी के घूर्णन का संयोजन तथा बाल बातरोधी की तरह कार्य करने वाले भू संहतियों का अधिका अधिकत्व होना है। ठीक है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से बिहार के किस व्यक्ति को 2023 का पद्मश्री पुरस्कार नहीं दिया गया है? तो पद्मश्री दोस्तों नहीं दिया गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आचार्य चंदनाजी को नहीं मिला है। बाकी आनंद कुमार, सुभद्रा देवी, कपिल देव प्रसाद, ये सबको मिला है। निम्नलिखित में से किस राज्य राज्य द्वारा शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना की शुरुआत किया गया है?
उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कहाँ पर भारत में बच्चों के लिए पहला कैंसर अस्पताल बनेगा? तो बच्चों के लिए दोस्तों अगर हम देखेंगे तो ये आपका पटना में बनेगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा, पटना। अगला है कि एक के डब्ल्यू एच बराबर क्या होता है? तो देखिए इसका सही आंसर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। किसी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन की अवधि में ऊष्मा की मात्रा का प्रति एकांक द्रव्यमान स्थानांतरण उस पदार्थ की इस प्रक्रिया के लिए डैश कहलाती है। चलिए इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। इसका ऑप्शन क्या होगा छिहत्तर नंबर का। देखिए इसका ऑप्शन दोस्तों हमारा हो जाएगा गुप्त ऊष्मा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा। क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहाँ पृथक मताधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वे शरारत छोड़ गए। ठीक है, शरारत छोड़ गए। निम्नलिखित में से किसने उपयुक्त वाक्य को संविधान सभा के बहस में कहा था? वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, क्वेश्चन बहुत ही बेहतर है। यह सरदार पटेल के द्वारा दोस्तों कहा गया था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। रूस के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सही हो उसी को बताना है। देखिए बात करेंगे 1905, तो आप सभी को पता है दोस्तों 1905 दोस्तों जो है आपका आ, खूनी रविवार हो जाएगा। ठीक है, बात करेंगे 2 मार्च 1917, ये आपका हो जाएगा जार द्वारा पद त्याग। उसके बाद मार्च 1918 की बात कर लेते हैं तो ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि। 24 अक्टूबर 1917 की बात करते हैं तो बालसेविक विद्रोह हो जाएगा। आगे देख लेते हैं अगला हमारा जो है 79 का मिलान करके बताना है, खनिज और प्रमुख दिया गया है। चलिए इसको अच्छे से हम देख लेते हैं। मैग्नीज दोस्तों आपका हो जाएगा उड़ीसा, जिप्सम आपका हो जाएगा राजस्थान, चूना पत्थर आपका चूना पत्थर आपका हो जाएगा कर्नाटक और मैग्नेसाइट जो है ये आपका हो जाएगा उत्तराखंड हो जाएगा। आगे है प्रकाश किरणें सरल रेखा में चलती हैं लेकिन किसी प्रकाशीय तंतु से वे टेढ़े मेढ़े पथ से होकर गुजर सकती हैं, इसका कारण क्या है? देखिए कारण के बारे में पूछ रहा है तो क्वेश्चन नंबर 80 का हमारा हो जाएगा जैसे ही किरण तंतु से गुजरती है उत्तरोत्तर पूर्व पूर्ण आंतरिक परावर्तन घटित होते हैं, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। करेंसी नोटों में जाल जालसाजी की पहचान करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तरंगों का प्रयोग होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पराबैंगनी तरंग, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। यह किसने कहा है कि न्यायिक सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? तो नहीं होना चाहिए तो देखिए न्यायमूर्ति ए एस आनंद है ना, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं 83 नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्रीय सतर्कता आयोग का वर्णन करता है?
देखिए उपयुक्त में से कोई भी नहीं दोस्तों, आप इसको समझिएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग एक संविधान संविधान संविधानेतर निकाय है, अर्थात इसका उल्लेख संविधान में नहीं है, ठीक है, तो इसलिए आंसर हमारा यहाँ पे डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, निम्न में से किसे मानव विकास सूचकांक की गणना में सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक असमानता। ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। अब यहाँ पर भी देखेंगे तो 86 नंबर हमारा जो है मिलान करके बताना है, मिला लेते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा। देखिए गन्ना दोस्तों आपका हो जाएगा इच्छू हो जाएगा, चावल आपका हो जाएगा व्रीही, मूंग जो है दोस्तों ये आपका हो जाएगा मृदग और मुर्दग हो जाएगा, मुग्ध हो जाएगा, और जौ जो है आपका यव हो जाएगा। ऑप्शन अपने हिसाब से अरेंज कर लीजिएगा। किस ग्रंथ में उल्लेख है कि बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था? इसका उत्तर हो जाएगा बुद्ध घोष की समंत पासादिका, ऑप्शन नंबर सी होगा। प्रच्छन्न बौद्ध किसे कहा जाता है? तो ये हम कहते हैं शंकर, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि प्लवमान जीन यानी जंपिंग जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? आंसर हो जाएगा दोस्तों बारबरा मैक्लिंटॉफ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर होगा। अब यहाँ पे देखिए नब्बे नंबर भी आपका जो है मिलान करके ही बताना है, चलिए मिला लेते हैं। आशंकित आशंकित श्रेणी और लाल डाटा बुक में प्रदर्शन दिया गया है। देखिए संकटापन है ना, ये आपका दोस्तों हो जाएगा लाल पत्र हो जाएगा, और जो आपका सफ़ेद जो है आपका जो सफ़ेद होता है, है ना, तो ये आपका हो जाएगा अंबर पत्र हो जाएगा। दुर्लभ की बात कर लेते हैं तो ये आपका श्वेत, और संकट से बाहर जो है दोस्तों आपका हरित पत्र हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम आगे देख लेते हैं। आगे क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों को सार्थक क्रम में लिखिए। तो सार्थक क्रम में अगर हम देखें तो देखिए चार दो पाँच तीन एक है ना, तो पहले हमारा देखिए हिम नदी हो जाएगा, फिर हमारा नदिका, फिर पांचवा हमारा है नदी, तीसरा है समुद्र, फिर महासागर हो जाएगा। अब देखिए बानवे नंबर भी आपका मिलान करके बताना है, चलिए मिला लेते हैं। यहाँ पे देखिए मेथेनोइक अम्ल जो है दोस्तों ये आपका हो जाएगा चींटी के डंक हो जाएगा, एथेनोइक अम्ल जो है दोस्तों ये आपका सिरका हो जाएगा, और ब्यूटराइक ब्यूटरा ब्यूटारिक अम्ल जो है ये आपका दुर्गंध मक्खन, उसके बाद कार्बोनिक अम्ल जो तो आपका हो जाएगा शीतल पेय एवं सोडा वाटर हो जाएगा। आगे कि भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का उपयोग निम्न में से किस में होता है? तो निम्न में से किस में होता है? तो उपयुक्त सभी, जिसमें से आपका वेब, क्लाउड, नौवहन और उपग्रह सुदूर संवेदन। निम्नलिखित में से कौन विमंडलन 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता है? क्या होगा इसका उत्तर? तो Carlos Alcaraz, Carlos Alcaraz option number B होगा। भारत सरकार बाजरा की फसल पर तेईस चौबीस के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में प्रति क्विंटल कितना रुपया की वृद्धि किया है? आंसर हो जाएगा 150, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा जिला बिहार के सबसे पूरब यानी पूर्वी भाग में स्थित है? तो सबसे पूर्वी भाग में अगर हम देखें तो ये आपका कटिहार हो जाएगा। दोस्तों कटिहार ऑप्शन नंबर डी होगा। कुचिपुड़ी किस राज्य के शास्त्रीय नृत्य शैली है? कुचिपुड़ी, तो कुचिपुड़ी की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश। क्या होगा? आंध्र प्रदेश। अगला है कर मत दो का नारा जो है दिया था किसने? तो ये जो आपका दोस्तों नारा है कर मत दो, है ना, तो इसका आंसर क्या होगा? तो वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा। हुक शब्द का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? देखिए जब आप हुक का प्रयोग करते हैं तो किसके लिए करते हैं दोस्तों बताइएगा? तो क्रिकेट, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे जो है 99 का ए सही आंसर हो जाएगा। तो ये पॉइंट को नोट कीजिएगा। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह आपको देखने को मिलता है जोरहाट में, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों सेट हमारा यहीं पे समाप्त हो गया है। स्पीडी का मास्टर वीडियो आपको देख के जाना है और अभी देखिए आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, उसको आप क्लिक कीजिए और स्पीड लगाइए। यूट्यूब में देखिए सेटिंग होता है, डेढ़ एक्स लगाइए और कम से कम 100, 200, 300 क्वेश्चन एक ही बार में देख लीजिए, तभी आपको देखिए आने वाले एग्जाम के समय आपको क्वेश्चन याद हो जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।